Hey guys welcome to my youtube channel Unipix मैंने पिछली वाली वीडियो में आपको बताया था कि जो non-contact forces होती वो तीन तरह की होती है एक तो magnetic, electrostatic and gravitational तो इस वीडियो में हम सिरफ magnetic discuss करेंगे आने वाली वीडियो में बागी की दो forces discuss करेंगे तो जो non-contact force की जो पहले type है magnetic force उसकी definition कहा है magnetic force is the force exerted by magnet अब magnet है जो भी force exert होगी, लगीगी, magnet द्वारा तो उसको बोलेंगे magnetic force जैसे की force of attraction and repulsion between two magnets जो भी force लगती है attraction के कारण अब attraction और repulsion भी पता होने चाहिए अब देखो, कोई भी दो magnet है मतलब magnet होता है तो उसका एक north pole होता है, एक south pole एक north pole होता है, और एक क्या होता है, south pole होता है तो इसका south है, यह north है, और इसका south है north तो यहाँ पर यह क्या north, south क्या करेंगे आपस में north, south क्या करते है, attract करते है तो attraction वाले property उसके बीच में force of attraction होगा दोनों चिपकेगे एकठी और south north भी हो सकता है, यहाँ पर भी force of attraction होगी इसमें भी चिपकेगी, तब इसनों ने arrow इस तरफ लगाया तो ऐसे भी तो किसी हो सकते हैं, कि north north magnets के इकठे होंगे, तो वो repel करेगी वो तो इसलिए इन्होंने दूर directions लगाई हैं यहाँ पर यहाँ पर क्या लगाई है, दूर की directions लगाई है, तो south-south भी repel ही करेंगे, तो वो भी दूर की direction होगी, तो force of attraction or repulsion between two magnets, तो यह example है किसका, magnetic forces का force exerted by magnet on a piece of iron or steel, जो steel is a magnetic material, क्योंकि जो magnet को यह से करते हैं, खुर जिपकाएगा ठीक है, तो वो चिपक जाएगा, तो यह भी इसी की अंडर रहाती है, यह भी magnetic force की ही example है, तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई, तो लाइक कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बैल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशिन आपको विलकुल ताम पर मिल जाए, थैंक यू फो वाचुंग एट